नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत करते हैं आपका आपके और हमारे YouTube channel Agri Gyan Guru में। किसान भाइयों, आज की जो वीडियो बेहद महत्वपूर्ण वीडियो, ये वीडियो डायरेक्ट खेत से ही बनाई जा रही है ताकि ता आपको बहुत सारी बातों का ध्यान रखना है, कौन सी कमियां नहीं करनी जब धान की बालियां निकल रही होती हैं या निकल चुकी हैं, क्योंकि इसी समय पे किसान भाई पीछे से अपनी फसल को बहुत अच्छे से रख रखाव उनका देख देख करके चले आते हैं और इस समय पे आके छोटी सी गलती करते हैं जिसकी वजह से उनके उत्पादन पे बहुत बड़ा फर्क पड़ जाता है और फसल भी ख़राब हो जाती है। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देंगे। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाली घंटी दबा लीजिए। किसान भाइयों, अभी आप देख सकते हैं हमारा ये धान की जो खेती है, फसल है, इसमें अभी बालियां निकलनी शुरू हो गई हैं। अभी अगर इनकी बालियों की बात करें तो अभी ये हमारी जो धान की बालियां हैं अभी ये स्वस्थ हैं, इसमें किसी भी प्रकार का कोई रोग या कीट नहीं लगा हुआ है, ना ही इनमें किसी प्रकार का हमारे हम पूरे खेत में देखने को मिल रहा है, किसी प्रकार का कोई कीट या रोग नहीं देखने को मिल रहा है। किसान भाइयों, यहाँ पे होता क्या है कि हमारे बहुत सारे भोले भाले किसान भाई देखा देखी दूसरे किसानों को या दुकानदारों की सलाह मानकर बालियां निकलने पे उनकी एक धारणा बनी हुई कि बालियां निकल आएंगी तो हम एक स्प्रे करेंगे जिससे हमारा उत्पादन बढ़ जाएगा। पर ये सब चीज़ें होती हैं गलत। गलत इसलिए होती हैं कि अगर आपकी धान की फसल पूरी तरह से स्वस्थ है, बालियां अच्छी निकल रही हैं, तो आपको किसी भी स्प्रे करने की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि अगर इस समय पे आप स्प्रे करते हैं तो किसान भाइयों समझ लीजिए कि आप ज़बरदस्ती जहर जो है घोल रहे हैं। होता क्या है, बहुत सारे किसान भाई यहाँ पे एनपीके की स्प्रे कर देते हैं। एनपीके की स्प्रे करना ख़राब नहीं है, पर करते क्या है कि बहुत सारे दुकानदार उनको जब सलाह दे देते हैं, उनके पीछे लग के वो फंगीसाइड, कीटनाशक, यूरिया, तरह तरह की चीज़ें मिला के, सब चीज़ों को मिला के एक साथ स्प्रे कर देते हैं। उससे होता क्या, धान की जो बालियां हैं उन पे धब्बे पड़ जाते हैं, दाने पूरे भरपूर बनते नहीं हैं, खोखला रह जाता है, दाने बालियां सफ़ेद होने लग जाती हैं। इस तरह की बहुत समस्याएं आ जाती हैं। फिर उसके बाद और स्प्रे करते हैं। किसान भाइयों, यहाँ पे जानकारी देंगे, पहले आपको अपने खेत में पूरी तरह से घूमना है। अगर आपको लग रहा है कि हमारी जो धान की फसल वो स्वस्थ है तो फिर आपको कोई भी स्प्रे करने की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि अगर आपको लगे कि हमारी जो धान की बालियां हैं कहीं कहीं काली हो रही हैं, बीच में बालियां सफ़ेद हो रही हैं और बालियों पे धब्बे पड़ रहे हैं, इन चीज़ की अगर समस्या आपको लग रही 20 से 30 परसेंट अगर आपकी धान की फसल में लग रही, तो उस समय पे आप जीरो जीरो पचास एन पी के है उसका प्रयोग कर सकते हैं। मात्रा की बात कर लेंगे, आपको एक किलोग्राम 120 लीटर पानी में मिला के प्रति एकड़ के हिसाब से इसकी स्प्रे कर सकते हैं। अगर आपको लग रहा है कि बालियां खोखली हैं और दाना भरपूर नहीं बन रहा है और बालियां सफ़ेद हो रही हैं, धब्बे पड़ रहे हैं बालियों पे, तभी कर सकते हैं। अगर आपके पूरा खेत पूरी तरह से स्वस्थ है तो आपको देखा देखी स्प्रे करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। तो किसान भाइयों, उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छा लगा। अच्छा लगा तो वीडियो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले घंटी दबा लीजिए। धन्यवाद।